श्री अयोध्या जी का शिराम जन्म भूमी मंदिर हिंदों की धार्मिक तता आध्यात्मिक आस्था की आत्मा है साड़े पाच सो वर्षों के प्रदीर्ग संगर्ष के पश्षात आज हिंदू शिराम जन्मों भूमी मंदिर की पुनरिस्थापना के अलोकिक दैविक्षन के साक्षि बने हैं पाच शताब्दियों तक चले इस संगर्ष का एक छोटा सा पड़ाव था वर्ष 1990 एवं 92 में लाखो हिंदू राम भक्तों द्वारा की गई कर सेवा अथ्वा कार सेवा इस विशेश वीडियो सिरीज के माध्यम से हम कार सेवकों के अधितिय अनभव प्रत्यक्ष सुनेंगे नमस्कार मैं लक्षमान मनोर गोरे नमस्कार कार सेवक्षों मंगला लक्षमान गोरे आयो जानी कार सेवा के लिए गईते वो अलू प्रस्तुत कर रहे है जब कार सेवा में जाना था तब विश्व हिंदो परिशत ने जाने के अनुमती गी और एक फाम भरवा गिया क्योंकि परस्तिती बहुत भयानक थी राज्य में मुलाइन सिहास की सरकार थी उत्तर प्रदेश में और वो बहुत कुरूरता से बरता कर रहे थे इसलिए हमने तयारी की एक ख़पते का खाना पीना वगरे सामान जो वजन नहीं है वजन विरेट सामान साथ में दिया उसमें बिस्केट गोली चौकलेट अगरा और पुरन फोली यह बहुत ही मात्रा में ज्यादा ही लेके गए थे क्योंकि सब परस्ति बहुत भयावा और अनिश्यत थी कहा रहेंगे कहा खाएंगे कहा सेंगे कुछ भी पता नहीं था इसले सब तयारी करके गए फैजाबाद तक जाने के बाद रोका दिया आगे नहीं जाने दे रहे थे सरकार की पुलीस बहुत लोगों को मारान कर रहे थी और उनको मत्थुरा लेके गए लेकिन मत्थुरा की जेल पूरी भर गई थी खचा खच भर गई थी बहुत तो जगह नहीं थी तो वहां के अजिकारी बोल रहे गए कि आप वापत जाओ यह भी जेल में भी नहीं रख सकते हैं और बहुत लोगों को तो जंगल में छोड़ दिया था कार्शेवों को कुछ लोगों को रेल गाड़ी में भरके सुनसान जगह जंगल में छोड़ दिया था ऐसा करके उन्होंने हमें वापस भीज दिया और हमें लोग आ गए वापस गर 1929 में गर में तीन बीटिया थी छोटी थी और पीताजे के साथ उनको छोड़के मैं आके लिए कार्शेवा के लिए गई थी तब बाबरी राचा गिराना है यही उम्मित सब के मन में थी अब सब इतने आनंद में थे कि अब राम मंदिर का निर्मान होगा राचा गिर जाएगा यही सब आनंद में उच्छाओं में आयद्य तक पहुचे आयद्य जाने के बाद हरेक राज्य की अलग-अलग व्यवस्ता थी उसमें महारश्ट की व्यवस्ता तीन नंबर भी थी हम लोग वहाँ सब लोग ठेरें वहाँ भड़ारा क व्यवस्ता रहने की व्यवस्ता थी फिर दूसरे दिन सुबह उठके शरुई में स्कार किया है हनुमान गड़ी जाके स्री हनुमान जी का शिरवाद लिया है और हम लोग डाचे के तरफ चल पड़े उसमें तीन नंबर पे हमारे महारश्ट की सब कासेवक थे हनुमान प्रभु स्री राम चंद्री जी की प्रुपा थी साक्षत स्री हनुमान जी वानर रूप में आये और कुछ कासेवक और हनुमान जी मिलके उपर घुमट के उपर चड़के तीनों घुमट राचा गिरा दिया है सब जब आनंदी आनंद हो गया है राचा गिराने के समय हम वहाँ थे सब मिट्टी और धूल में सब वातारण हो गया है कोई किसी को नहीं पैचान राता यतना सब धूल और मट्टी विखर गई थी दाचा गिरते ही वहाँ जो प्रभु श्री रामजी दिक्की मंदिर के जो सामान थे वो सब मिलना शुरू हो गये फितो सब को तो बहुत आनंद होगे हमें ये भी मिल गया पुरावा भी मिल गया उसमें वश्र थी श्री रामजी के संदुक, घंटा, पुजा साहित्य नजाने बहुत ही सामान था तो वो सामान देने के लिए हम सब लाइन में खड़े होके एक निश्य जगव वो सब सामान रख दिया जब कार्सेवा केले आयोध्य गये थे तो वहां रैपेड एक्षन फोस्ती वो गाड़ी पेती इंजुन बैटते थे एक गाड़ी चलाने वाला और दो बंदुग दानी दोनों तरफ बंदुग रख के वो डरा रहे थे लिकिन हम कोई डरने वाले नही थे सब आनन्द में थे कि कुछ भी हो आपता मंदिरी बनवाना है और सब घोशना होती मंदिर वही बनाएंगे हर एक के दिल में वही चाहती तब प्रबुर आमचंदरी जी ने डाचा गिरा के हमें बहुती आनन्द जिया आयोद्यम में वातारंग बहुती आनन्द आई था अजूब आजू के गाव के लोग हमारी खाने पिने की विवास्ता कर रहे थी बहुत मदद कर रहे थे गवर्मेंट के लोग भी मदद कर रहे थे तब यूपे में उननी सो जान्द में कलेंशीह सरकार की सत्ता थी भगवान स्री राम ने वातारंग अनुकुली बना दिया था इसलिए हम लोग सब कृतत नता व्यप्त करते हैं और हमारा सौकना भी पूरा हो रहा था उसके लिए बहुत कार स्वेवकों का बलिदा मुलायम सीह सरकार के काल में हुआ था वो भी दुख हमारे मन में था लेकिन वो दुख हमने पचाय दिया और हम थोड़ा विठिक मन से घर बे आये और परामंदिर निर्वान के लिए अब क्या करेंगे इसके विचार में रहते थे तो यह सब निया एलंड में खट्ड़ा प्रविष्ट हुआ उसकी सुनाई हो रही थी और कितने धर्मद रही यह मंदिर नव होने के लिए प्रयास कर रहे थे और राम भक्तों मंदिर बनाने के लिए प्रयास कर रहे थे सबके मंद में यही पूरे भरोसा था कि श्री राम जी मंदिर बनाएंगे है और वो सब आच राम मंदिर निर्मार हो वे यहां उसके प्रान परतिष्टा सोड़ा भी हो रहा है और घर घर में हरे गाह में राम मंदिर निर्मार के आनन के लिए दिवाली दर्शी मना रहे है 92 से 23 तक रहा देखने पड़ी बहुत यह उम्मन में था कि कब होगा कब होगा मेरी उम्मर 75 साल की है मैं उमन में सोच रहे थी को मुझे में राम मंदिर बन रहा है यह सब देखने को मिलेगा की नहीं यह भी था यह मैं सोचते सोचते इतने साल निकल गए और फिर मैं एक धार्मिक संस्ता से साधाना करने के लिए जुड़ गई और इसका लाव अगली पिड़े के लिए राम भक्त बनने के लिए बहुत ही प्रेरना दाय ही होगा और सब हिंदू के मन में इच्छा है देशे स्री राम जी की मंदिर चुट्टे हुए राम मंदिर बन गया है वैसा ही कुरुष्ण भक्त और शियों भक्त के मन में भी चाहत है और वो भी इश्वरी कुरुपा से होगा यही उमेद के साथ मैं आपको सब को धन्यवाद देती हूँ नमस्कार प्रभूशे राम जी की कुरुपा से संपन्न हुई यह कार सिवा तथा लोगतांत्रिक मार्ग से हिंदों को मिलाया विजय उनके असीम त्याक से प्राप्त हुआ विजय है शिराम जन्म भूमी मंदिर की स्थापना यह राम राज्य की स्थापना की नीव है प्रभुशी राम जी को शरन जाकर अब इस दैवे राम राज्य की स्थापना है तो हम कटिबत्त होंगे